आप देख रहे हैं अपने उत्राखंड और मैं हूँ आपके साथ स्मिता सिंग शुरुआत करेंगे बुलेटिन के रुख करते हैं खबरों के और अगामी चारधाम यात्रा को लेकर उत्राखंड सरकार ने अपनी तैयारिया तेज कर दी है सभी विभागों की योर से यात्रा को सफल बनाने के लिए सकरात्मक पहल किये जारे है चारधाम यात्रा के दोरान आने वाले तेर्थ यात्रियों को बेहतर स्वास्त सिवाय मोहया कराने के लिए यात्रा रूट्रों पर पचास हेल्थ एटियम की सुविधा मोहया कराई चारी है मुख्यमंतरी पुसकर सिंग धामी ने कहा है कि चारधाम यातरा में हेल्थ A.T.M. की सुविधा होने से शुधालों को काफी लाव होगा चारधाम यातरा मार्ग पर चिकत्सा सुविधाओं को मजबूत करने के लिए एक अच्छा और बड़ा प्रयास है मुख्यमंत्री ने यह भी कहा है कि मानस खंज इस्तित पवित्र अस्थानों मानसरोवर यात्रा, बैजनात धाम, कैंची धाम, पुर्णिया गिरी, चितेई धाम के लिए भी हेल्थ एटियम की कवायत की जा रही है हेल्थ एटियम, पचास हेल्थ एटियम अभी चारधाम सड़कों पर लगाए जाएंगे और जहां चारधाम सड़कों के लगने से आने वाले स्रधालों को, परेटोकों को और इस्थानी लोगों को भी उससे बहुत लाब होने वाला है हेल्थ एटियम से बहुत प्रकार की जाचे हैं जिसके लिए उन्हें अने को इस्थानों पर जाना पड़ता था, अब एक ही इस्थान पर उनको मिल जाएंगे और साथ में टेली मेडिसन का भी उसमें उपचार मिलेगा और बहुत कारगर होगा, मैं समस्का हूँ उत्रकन में चारधाम यात्रा अगामी बारिस अप्रेल से शुरू हो रही है, यात्रा के सभी तैयारियों को अंतिव रूप दे दिया जा रहा है मुख्यमंतरी पुसकर सिंग धामी ने कहा है कि चारधाम यात्रा को लेकर काफी पहले से ही तैयारिया शुरू कर दी गई थी और सुविवस्थित यात्रा के लिए सभी प्रियास किये जा रहे है मुख्यमंत्री पुस्कर सिंग धामी ने यह भी कहा है कि इसके लिए सभी बिभागों से लगातार को औरिनीशन किया जा रहा है और आज भी प्रेटन बिभाग के साथ बैठक की गई है बुख्यमंद्री पुसकर सिंग धामी ने चार धाम यात्रा और महापंचायत की तमाम आशांकाओं को लेकर कहा कि उनके अनुरूप ही यात्रा को सुचा रूखिया जाएगा कि ऊइए बुख्या नियुकर चार धाम मयात्रा को लेकर हमारी सभी तैयारियां अल्मोस्ट इस भार भौत पहले ही हमने सुरू कर दी है जो जाब में की तैयारियां हमारी अंतमा आतर होती थी वह स्वार हमें जनुवरी महां से और मैं काूंदो महां से जयसे ही कापाट लोगों की संखा है या जो बी उनका जो आप उसी सोच के अंदोग यात्रा को संचालिक करेंगी और महा पंचायच के लोगों के जो उनकी मांग है या जो चाहते हैं वह बी और दूसरा यात्रा भी कि आने वाले लोगों को फरेशानियों का सामदाना करना पड़े अत्यादिक जो दबाव होता है उस दबाव को भी ठीक प्रकार से नियंतिक करना सभी कहलों को द्यान रख जमरानी बांध प्रयोजनाओं को केंद्री वित मंत्राले ने प्रधान मंत्री क्रिशे सिचाई योजना में शामिल करने के प्रस्ताव को स्विक्रती दे दी है इस पर मुक्य मंत्रे पुसकर सिंग धामी ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का अभार चताया है अब जल्द ही उत्राखंड में मुहत्योकांची जम्रानी बांध परियोजना अब जल्द ही आकार लेगी इसको लेकर उत्राखंड के सीम पुसकर सिंग धामी ने क्या कुछ कहा आईए सुनाते हैं काफी लंबे समय से यह परियोजना रुकी हुई थी उत्राखंड के परिवहन मंत्री चंदन रामदास ने बागेश्वर के गुरूरर छेत्र के रेखा पांडे से फोन पर बात कर उन्हें सुबकामनाईदी रेखा पांडे भागेश्वर जिले के गुरूर शेत्र की भीटा की रहने वाली है रेखा पिछले दो महीने से टैक्सी ड्राइवर का काम कर रही है और रानी खेत से हरलिद्वानी डील सर्विस टैक्सी चलाती है परिवहन मंत्री ने कहा है कि सो रोजगार की ओर महिलाओं के बढ़ते कदम के लिए रेखा अपने आप में विशाल है आपको बता दे कि रेखा पांडे उत्राखंट की पहली महिला टैक्सी ड्राइवर है जो कि रेखा ने बिगत परिस्तितियों में भी हिम्मत नहीं हारे और आज वो सब के लिए आदर्श बनी भी है कि रानी खेट की एक सहसिक महिला जिसके परिवार में उनकी पती तैच्छी चलाते थे वो कई महनों से बिमार है उनकी पत्ति रेखा पांडे जो रानी खेट में रहती है और उसका मायका मेरे विधानस्वाशेद बागे सर्म भीटा में है उसने सहसिक कदम उठाकर वो स्वयन टेक्सी का संचालन कर रही है रानी खेट से हल्दवानी और हल्दवानी से रानी खेट वो टेक्सी से यात्रियों को सवारी करा रही है मैं समस्ताओं की एक महिला होने के नाते समाज में दरपड के रूप में महिलाओं को प्रेरित करने के लिए जो उसने सहसिक कदम उठाकर अपनी टेक्सी चालक के रूप में उसने जो काम सुरू किया वो बहुती सरानी है आत्म निर्भर बनने के लिए एक कदम है और अन्य महिलाओं को भी शोरजगार से जोड़ने के लिए अपना काम करने के लिए और महिला भी पुरूष के कंदे से कंदा मिलाकर कर सकती है ये प्रेड़ा देने के लिए रेखा पांडे आगे आई है इसलिए मैंने उसके उस्षा बर्धन के लिए मैंने श्वाइंग रामनगर में मंगलवार से तीन दीनों तक G20 सम्मेलन का आयोजित किया जा रहा है जो कि कल 28 मार्श से 30 मार्श तक आयोजित होने वाले G20 सम्मेलन को सभी तैयारियां पूरी की जा चुकी है इस सम्मेलन में 20 देशों के लोग हिस्सा ले रहे हैं और खालिस्तानी आतंकवादी गुरुपत वंत सिंग पन्नू ने इस सम्मेलन से पहले प्रदेश के मुख्यमंतरी को धम की दी है और कहा है कि उत्रकंड में उनके सं आप रस्तानी तेख रहा है यह जो भी स्प्राइन की चीजें है उसको अमारा प्रसासन देख रहा है और बैठकी सारी तैयरियां बहुत अश्य हो रही हैं और हम अधनी प्रदान मंत्री जी का धन्यबाद करते हैं कि उन्होंने अमारे राज्य को एक नहीं 2 नहीं बल्के प्रदेश दुनिया और संपूर भिसूट जो है भारत के साथ केंडरी स्वास्ते मंत्री मानसुक मंडवी उत्राखंट के दो दिवस्ति दौरे पर 30 मार्च को उत्राखंट आएंगे और इस दौरान व स्वास्त यूजनाओ का शुलान्यास भी करेंगे राज में स्वास्त सेवाओं को लेकर सरकार के साथ बैठक करेंगे जिसमें चारधाम यात्रा में स्वास्त सेवाओं पर चर्चा की चाहेंगे 31 मार्च को चमोली जीले के मलारी गाउं भी जाएंगे और केंडरे स्वास्त मंत्री के दौरे को लेकर स्वास्त विभाग का भी तैयारियों में जुट गया है और सूतरों के मुताबिक केंडरे स्वास्त मंत्री देहरादून में किसी शहरी सामधाई केंडर का निरक्षन भी कर सकेंगे अगले दिन वह चमोली जिले के सिमांत गाउं मलारी भी जाएंगे और चारधा मियात्रा मार्गों पर स्वास्ते सुविधाओं का उच्चे करन करने के लिए सरकार ने 500 करोर का प्रस्ताव केंद्र को भीजा है दिनेशपोर दुर्गा मंदिर में महिला संगठन के द्वारा बेल विरिक्ष के पूजा और गंगा पूजन के बाद देवी वसंती पूजा की शुरुवात कर दी गई है बसंती पूजा हुबहु दुर्गा पूजा की तरह की जाती है और महिला संगठनों के द्वारा दुर्गा मंदिर के भबे रूप से सजाया गया है और बंगाली समाज के महिलाओं के द्वारा अपनी वेश भुसा में दुर्गा मंदिर परिशर में परिशर से हरी मंदिर पैदल चलकर इस्तित तलाब से जल लाकर बेल वरेक्ष की पूजा पंडित के दुवारा मंतो चारण के साथ किया गया है बसंती पूजा पाँच दिनों तक किया जाएगा इस दौरान महिला कमीटी के सुनीला मिस्तरे ने कहा है कि दुर्गा पूजा की भाती ही बसंती पूजा भी किया जाता है जिसका शुरुवात आज से किया गया है दर्ति पर जितने भी दुख दर्व है यह सब माताओं दूप करें और सभी माताओं के सुवागरी बने रहने के आश्रुव बिगत 22 मार्च से शरू हुए काशिपूर के सुप्रसेदे चैती मेले में अगामी 28-39 मार्च के मद्दे रात्री मा बाल सुन्दरी देवी के अश्रुपूर में निर्माधीन आर्वी ओवी के प्रोजेक्ट मैनेजर के साथ एक बैठक की है और मौके पर पहुँचकर विवस्थाओं का चौय जा लिया है इस दौरान निर्माधाई कंपनी के प्रोजेक्ट मैनेजर ने सहायक प्रवधान पंडा को मा के डोला मार्ग को उक्त दीवस्थ तक व्यक्तिगत कराये जाने तथा मार्गों में प्रकास की विवस्था कराये जाने का अश्वासन दिया है अच्छा जी सबसे पहले तो मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूं हम पर विश्वास करने के लिए भाई का बहुत बहुत शुक्रिया और जो भी हम लोगों की तरह से निर्देश दिये गए हैं जो हमें अगनी होतरी जी ने बताया है जिस तरीके से वो दोला जाएगा उस तरीके से हमने इनके निर्देश लेके अपनी जो कंपनी है उसके बंदों को सारों को फॉरवर्ड कर दी है वो और सेम उसी तरीके से इस बार जो दोला जाएगा उसमें कोई भी विवधान ना आने की हमारा पूरा आश्वासन है आप लोगों को और सारा जो सिस्टम है वो हम लोगों ने अगनी होतरी जी से समझ लिया है और उसी प्रकार से उसका पालन किया जाएगा देखिए 28 तारीकों मा का डोला आना है रात्री में तो उस सम्मन्द में ही मैं आज यहां निरिक्षण करने आया था मार्क का और यहां दीपक बिल्डर्स के जो प्रोजेक् गड़ों कोई तकलीफ नहीं होगी तेकि इस समय बर्तमान परिस्तितियों को देखते हुए डोला और डोले के संग जो पैदल शद्दालूगन है वो सारे इस रूट से जाएंगे और अगर कुछ बाहन है तो बाहन मारना प्रताप चौक से डैवर्ट होकर पटेल नगर से जाके डोले में समलित हो जाएगा यह वापसी का भी यही रूट रहेगा और चार अपरेल की रात में बापसी लालकुवा कोटवाली शेत्र के अंतर गते बिंदुक था सास्ट्री नगर के पास से कोटवाली पुलिस ने एक स्मैक तसकर को दवोचा है जिसके पास से पुल में पूश्टाश कर रही है पुलिस ने उस पर एंडी पीसे पीसे एक्ट के तहत प्रकरन दर्श कर लिया है और वहीं पकड़े गए आरोपी के खिलाफ पुर्व में लगबग एक दर्जम से अधिक अपरादिक मामले दर्श है आरोपी पुर्व में हिस्ट्रिस सीटर भी रहे है कि लालकुआ पुलिस के द्वारा कल शाम की चेकिंग के समय जो हम कानोनी वस्ता चेकिंग हमारी चलती है उसके चलते एक अभियुक्त जो औरेडी जिसमें 12 मुकदमे दर्ज है उसके पास उसको पकड़ा गया तो देखा कि उसकी चेकिंग के दोरा उसके पास 16.08 ग जिदिक कारवाई उसके अंतर की जारी है यह अभियुक्त का नाम सुंदर शिंग बिस्ट फुतर शेड़ सिंग बिस्ट निवाशी शास्त्री नगाल बिंदुकता इसका पूर में मिन इसका यह अभियुक्त 2017 से इसके खिलाफ मुकदमे चल रहे हैं जिसमें से चार आपका हमारी टीम है बनीवी है जो निर्धारित समय पे अपनी चेकिंग करते रहते हैं और वो वर्दी में बिना वर्दी में इसके बारे में अभी आपको बत जानकरी बात फिलाल रुकते हैं एक छोटी से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद जल्द हाजर होंगे बुलेटिन में ब्रेक के बाद स्वागत है रुक करते हैं अगली खबर के जो कि उत्राखंट के मसूरी से है आपको बता दे कि जवाहर एकेरियम के निकट कुरा घर को हटा कर वहां पर तीन दुकाने बना देने का मामला सामने आया है जबकि पुर्व में MDDA के BC ने इस अस्थान को महला सौचाले बनाने की निर्देश दिये थे इसके बाद नगर पालिका और MDDA की बैठक होई थी जिसमें इन तीन दुकानों के अस्थान पर महला सौचाले बनाने की निर्देश दिये गये थे लेकिन नगरपालिका ने NOC नहीं दी और वहाँ पर तीन दुकाने बनकर आवंटित कर दी गई है यहाँ पर अजवर सिंग नेगी ने दुकान खोल रखी जब उसे तोड़ने लगे तो उन्होंने वही गड़ा विरोध किया लेकिन प्रश्रासन ने एक नहीं सुनी और उनकी दुकान से समान बाहर निकाल कर दुकान का शटर तोड़ दिया और महिला सौचाले और विव्यांग सौचाले का बोर्ड लगा दिया प्रश्रासन ने वार करते हैं और मैं अपने आथ मतर भी कर लूँगा तो यह लोग जम्हेदार हो गया और इस सब्सक्राइब आप दिया एक आपके निडेर तिये गहां महिला सवचाले बनेगा चारधाम व्यात्रा के दोरान जनपते टिहरे में 10 प्रियटन पुलिस चौकी खोली जाएगी जिसमें प्रियटन पुलिस के साथ रेगुलर पुलिस की तैनाती रहेगी चौक चौराहो पर तैनात होमगाज और पियारडी के जवान मेडिकल फॉस्ट रिस्पॉंडर की ट्रेनिंग लेकर ड्यूटी करेंगे और पुलिस ने चार धाम पर आने वाले तिर्थ यात्रियों के सुविधा के लिए यह एहम नरने लिया है आपको बता दें कि अप्रेल माह से चार धाम यात्रा का शुभारम होने जा रहा है यात्रा की तैयारियों को लेकर प्रशासन लगातार विवस्थाओं को जुटाने में लगा है इसी कड़ी में जन्पद चेहरी के स्स्पी नवनीत भुलर ने चार धाम यात्रा पर आने वाले तिर्थ यात्रियों की सुविधा को कई अहम नरने दिये हैं यात्रा के दौरान चालू रहेंगी और इन प्रेटन पुलिस चौकियां में दो पुलिसकर में प्रेटन पुलिस के और इसका तरिक्त जो रूटीन पुलिस है थाना पुलिस उसके करमचारी गुवा मौजूद रहेंगे और जो होंगार्ड और प्याड़ी जो अपना योगदान देते हैं यात्रा के दौरान इनके लिए एक मेडिकल फर्स्ट रिस्पॉंडर मेफार का पॉर्स जो है तीन दिवसका यह करवाया जा रहा है कि अगर कोई एक्सिडेंट यह आपता यह को चोट लगती है तो एंबुलेंस दॉक्टर के पास पहले उसको जो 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 चोट लगी है उसको कैसे स्टेबलाइस किया जाए जाए इस इसकीन को इनिश्पूर में बंगला स्विक्रति संस्कृति की सरवंधन और उन्यन कैस कैसे हो इस पर स समाज की कला संस्कृतिक उत्यान के लिए शक्ति फॉर्म रुद्रपूर और दिनेश्पूर की प्रिभुद जनों के साथ बैठक की गई है इस दोरान बंगाली नेतर प्रकास दिकारी ने कहा कि बंगला संस्कृति हमारी पहचान है और इस पर संगठित रूप से कारे करने कि आविश्यक्ता है ताकि एक मंच तयार किया जा सके जिसके तहट हमारी कला संस्कृति की प्रिस्तूतिक करण हो सके मोटो है वो है कि बंगला भासा, बंगला कल्चर और उसे के शाषा जो है जैसे बंगला आटा क्या बंगला फिल्म बगरा इसको प्रोडूस करना यह हम लोग का उद्धेश है और एक मतलब इस्ताई रूप से बंगला भासा का वो प्रचारबाप्रशारन हो वोई अग्तिविटीज को लेकर कहीं भी मंच नहीं है और एक संगटन के रूप में आज तक ऐसा कोई कारी नहीं हुआ है हलांकि राजनितिक और सामाजीक तोर पर बहुत सारे संगटन कारी कर रहे हैं उनका बहुत भूँत धन्यवाद लेकिन सांस्कृतिक गतिविद्यों को लेक अग्तिविटीज को लेकर हम उतरने की तयारी असल में हम लोग प्राश ही कर रहा है कि जो बंगाली कल्चर की जो एक्टिविटीज है वो जैसे कि बंगला नाटक या बंगला संगीत मेला की आजन करके नहीं जो पिड़ी हैं उनको प्रोसाहित करें और सक्ति फार्म दिने करें इस प्रकार की जोजना है उतराखन सरकार से यह कहना है कि जो बंगाली भासा संस्किती के विकास के लिए प्रसाहन के लिए उतराखन सरकार भी अगर द्रिश्टी देंगे तो कोई ना कोई हमारी संस्किती की जो अवगती की और जा रहा है अपने उत्राखन बुलेटन में फिलाल के लिए इतना ही देश्व दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं वीडियोस नमस्कार